का वैलकम टू फिजिक्स इंस्टिटू जापूर आज हमारे कलास होगी विद्धूत दीद्रू के बाड़े में दीद्रू आगउन के बाड़े में और किसी पॉइंट पी पर जिसके दूरी है दीद्रू आगउन से आर उस पॉइंट पीपर हम एलेक्ट्रिक पोतेंशियल व bers Carl के बारे में और विद्दूद विभाव काल्कुलेट करेंगे और विद्दूद छेतर की ती Nature क्येसिए करीं और सब सकते हैं विद्दुर के बारेमें और देद्रोगिन के बारेमें चीकिआ बचोथ चलो आओ सब तो पहली हेडिंग है विद्दू दीविधू देखे बचो मना कि दो आवेस हैं 1 प्लस क्यूँ आवेस है तथा 1 माइनस क्यूँ आवेस है ये दोनों आवेस परिमाण में तो समाल है बट इनकी जो डाइरेक्शन है वो अपोजिट है मतलब एक प्लस क्यों है और एक माइनस क्यों है और यह दोनों आवैस एक दूसरे से अतियल दूरी D से D distance दूरी परि tablespoons है इसलिए ऐसा योगम जो दो आवैस से स्थाची हो जिसके अंदर और उन दोनों की बीच की दूरी D हो और वो विपरिद पर करते के हो तो इस परकार के योगन को हम क्या कहते हैं विद्दू ग्वीद्रू कहते हैं ठीक है बच्चों माना एक चार्ज क्या है ब्लस क्यों है और एक चार्ज कितना है माइनस क्यों है और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी दी है तो इस प्रकार की युगम को हम विद्दू गीद्रू कहते हैं अब देखे बच्चो हमारा नेक्स्ट टोपिक है गीद्रू आवो देखे बच्चो माना दो चार्ज हैं एक प्लस की चार्ज हैं एक माइनस की चार्ज हैं और ये एक दूसरे से d distance पर इस्तित है ठीक है बच्चों तो इन आविसों के एक आविस का परिमार कोई भी एक आविस का परिमार तथा उन दोनों की बीच की दूरी के गुणनल फल को हम दीदरू आगून कहते हैं दीदरू आगून को प से रिपरजेंट करते हैं और प एक सदिसराशी है तो प वेक्टर इसका परिमार इन्टू मल्टिप्लाई डिस्टेंस तो प इसका जो मात्रक होता है वो डिवाई होता है ठीक है तथा एक और मात्रक इसका कुलांग मेटर भी होता है और बच्चों दीदरू आगून की दिशा नेगेटिव से पोजिटिव डाइरेक्शन में अगती है ठीक है बच्चों अब देखिए बच्चों हमारा नेक्स्ट टोपिक है किसी दीदरू आगून के कारण किसी बिंदू P पर विद्दूत विभाव माना दो चार्ज प्लस क्यू और माइनस क्यू है यह एक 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 जैर्ट तेल में रखे हुए है जैर डाइरेक्शन में रखे हैं जैरं सिस पर देखो बच्चों बिंदू एपर तो माइनस क्यू चार्ज रख दे. और डिस्टेंस पर रखे हुए बिन्दू P पर विद्धुत विभव कैलकुलेट करेंगे ठीक है बचो और बिन्दू P की B से दूरी मतलब प्लस Q4 से दूरी R1 जथा माइनस Q4 से दूरी R2 है और बिन्दू P की सेंटर कॉंट ओसे डिस्टेंस कितनी R चलो आओ P पर विद्धुत विभव कैलकुलेट करते हैं करेंगे प्लस Q4 से दूरी R2 है और बिन्दू P पर विद्धुत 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 विद्धू कर दो कर दो अब बचू डायग्राम को एक बहुत धान से देखिए बचू ये पॉइंट कोई पी है और इससे ओ की जो डिस्टेंस है वो कितनी है आर है और पी की बिंदू बी की जो डिस्टेंस से वो आर وन है और बिंदू पी की बिंदू ए से जो डिस्टेंस से कितनी है राटू है ठीक है बच्चो और लिए एंगल ठीटा है अपार्टू प्लस Choi चार्ज बिंदू बी पर रखा है और माइनस क्यू चार्ज बिंदू ए पर रखा है और इन दोनों के जो बीच के डिस्टेंस है वो कितनी है बच्चो अब देखे बच्चो कल हमने जो एक डेरिवेशन किया था और हमने पहले भी यह फॉर्मूला पड़ चुके कि किसी चार्ज की कारण जो पोटेंशल होता है जो पर विभव कितना आपता है चलगो प्लस की चार्ज के कारण बिंदू पर जो विभव आएगा उसको अपन वी बन से रिपरजेंट करेंगे और बिंदू बी से और बिंदू पी तक जो डिस्टेंस है वो कितनी है रवन है अर्थार के क्यू बाई आग तो आर के चेगे बिंदू पर रखे माइनस क्यू चार्ज के कारण जो पोटेंशिल हमें मिलेगा वो कितना मिलेगा क्यू बाई आर्टू क्योंकि जो ए और पॉइंट पी के बीच की जो डिस्टेंस है वो कितनी है आर्टू है अब देखिए बच्चो बिंदू पी पर जो टोटल विभव ह होगा वो कि इसके बराबर होगा वीवन प्लस वीटो के बराबर होगा इसको बच्चो एक्वेशन वन दे तो इसको एक्वेशन टू और इस वाली को एक्वेशन थरी अब देखो बच्चो एक्वेशन थरी में अपन वीवन की वेल्यू एक्वेशन वन से और वीटो की वे ठीक बचो अब आपन क्याते हैं एक बार आप डाइगराम को ध्यान से देखिए एक बार बचो ओ बी और म इस वाले तिर्बुज ढ़र को ध्यान से देखिए एक बार उबी डिखेश गड़ी किस के बराबर होगा कोष्ट ठीटा के बराबर होगा चलवाओ देखते हैं अब देखें बच्छों जो अबनोबी ओ है उसकी डिस्टेंस कितनी है डिएपाइट देखें बच्छों यहां से लेकर और यहां तक जही डिस्टेंस से वह कितनी है डिएवाीट्यक्तू वेकलिकूज बी से लेकर एक तक जो complete distance से दोनों चार्जों के बीश की वो है D, तो B से ओके दिस्टेंस D by 2 हो जाएगी then B M is equal to D by 2 कोश छीटा, बचो इसको equation number देदेंगे 4 देखें बचो इसी परकार तिरुबूज O, A, L में अब देखें बचो एक बार आप तिरुबूज O, A, L देटी लिए देखें बचो O, A, और L ठीक है बचो और बचो O, A की वेल्यू है वो कितनी है ये देखें O, A की वेल्यू कितनी है D by 2 इसको दे दीजी equation number 5 अब बचो देखें जो अपनी R1 है R1 किस के बराबर है अब ये देखें बचो R1 किस के बराबर है PM माइनस PM PM इसको बचो अब बचो आरवन इस इकोल टू BP इस इकोल टू PM माइनस BM एक बार बच्चो द्हान से दुबारा एक बार और देख लीजी देखो बच्चो बच्छो आरवन डिश्टैल्स हre वह कटनी है फी फट है और इसको अपन कंट कैल्कुलेट कैसे करने अपन काल्कुलेट करेंगे पी एम माइनस बी थीख बच्छो इस वाली बड़ी वाली distance से अपन इस छोटे वाली distance को माइनस करने पर अपने को R1 की value calculate हो जाएगी ठीक है बच्चो और ये देखिए बच्चो जो P और M की distance है P M की distance वो कितनी है R है because ये दोनो same same distance की है इसलिए P M की value कितनी हो गई R की तो देखिए बच्चो P M की value हमने put करती R और B M की value हम equation 4 से put कर देंगे और वो कितनी है D by 2 कोश छीटा और इसको equation number दे देंगे 6 और इसी परकार बच्चो अपन क्या करेंगे R2 की value भी calculate करेंगे अब एक बार R2 देख लिए R2 कितनी distance है P से लेकर A तक तो अपन कैसे calculate करेंगे P A is equal to PL PLUS LA ठीक है बच्चो और अपने को PL तो पता ही है कितनी है R है ठीक है और AL अपनने calculate कर ली ठीक है बच्चो और उन दोनों को add कर देंगे तो अपने पास किस की value आ जाएगी PL की अब देखिए बच्चो अब देखिए बच्चो AL की value कितनी है ये वाली distance अपनने calculate की थी और वो कितनी आई थी D by 2 कोश्ट हीट PLUS LP की जो distance हो कितनी है R ठीक है बच्चो इसको equation number 7 दे देता है ठीक है बच्चो अब जर्ब पीछे देखिए एक बार बच्चे बच्चो जो अपने पास जो potential की value आई थी V is equal to KQ R2 minus R1 upon R1 R2 तो अब बच्चो अपन क्या करेंगे equation number 6 से और equation 7 से इस वाली value में अपन R2 और R1 की value put कर देंगे और फिर अपने को potential प्राप्त हो जाएगा ठीक है बच्चो चलो आओ calculate करते है V is equal to KQ into D2 by D by 2 cos theta plus R minus R plus D by 2 cos theta यहाँ पर बच्चो देखो R से R cancel हो जाएगा टूपड़ आगा जाँ कर साचा जाएगो टूज। अब देखिए बचो अब हमें फाइनली क्या मिल गया अब देखिए बचो जो उन दोनों की बीच की जो डिश्टेस थी वो कितनी थी अतियल्प थी मतलब वो बहुत कम थी मतलब हुआ यह कि अपन उसको आर के कमपियर में बहुत कम मान सकते हैं और जब इनका स्क्वाइर हो जाएगा तो आर तो आर इसक्वाइर तो बहुत कि इसलिए आर इसक्वाइर के कमपे रीजन में डी स्कॵाइर बाइफोर बहुत कम वेल्यू है इसलिए दी स्कॵाइर हो आकस्वी टाओ डि नेनकम मांने पर हमें क्या मिलेगा के किवडी कोश्ट चिता को कं अपॉर हुर आर इस को P is equal to Q into D तो अपन Q D की जगे P पूट कर देंगे Finally हमें equation 8 मिल गई V is equal to K P cos theta upon R square और जो कि बिंदू P पर किसी दीधरू के कारण विद्धुति विद्वाव का मान है अब देखिए बचो हम potential का एक form और calculate करते हैं आप तो जानते ही होंगे बचो कि दो वेक्टर का जो dot product होता है वो कितना होता है उन दोनों के magnitude into cos theta की बराबर ठीक है बच्चो यदि हम R vector की जगे R vector upon R मतलब R cap लिख दें तब तब क्या आएगा P R cos theta upon R तो R से R cancel होगे बच्चो और यह क्या बन गया बच्चो R cap P cos theta ठीक है बच्चो अब अपन क्या करेंगे P cos theta की value इसमें पूट कर देंगे अब देखिये बच्चो आगे और बच्चो यदि हम R cap को R vector के रूप में change करेंगे तब equation 9b एक विद्धुत विभाव का ही मान है किसी बिन्दू P पर विद्धुत देधरू के कारण आए बच्चो हम अब दो case लेते हैं एक बार theta is equal to 0 और एक बार theta is equal to 90 ठीक होचो सबसे पहले case first when theta is equal to 0 then cos 0 is equal to 1 और ये वाली value v is equal to kp cos theta upon r square में put करने पर और अपन cos 0 की value 1 वहाँ पर put करेंगे तो अपने को क्या में लेगा kp upon r square case second when theta is equal to 90 degree then cos 90 degree is equal to 0 और v is equal to 0 अब देखिये बच्चों हमें बिन्दू P पर विद्दूत विभाव भी value ग्राफ्ट होगी अब हमारा next topic है किसी बिन्दू P पर विद्दूत विद्रू के कारण electric field की intensity मतलब विद्दूत छेतर की अब देखिये बच्चों अब देखिये बच्चों अब भी अपन ने पिसले derivation में calculate किया था और वो कितना था v is equal to kp cos theta upon r square अब देखिये बच्चों कि अपन ने जब gradient की definition की थी वहाँ पर अपनने एक relation calculate किया था e is equal to minus gradient v मतलब e is equal to minus del v ठीक है बच्चों अब देखिये बच्चों ये वाला क्या है ये del है और del की polar coordinate में जो value होती है वो कितनी होती है e vector is equal to minus r cap del by del r plus theta cap upon r del y del theta ठीक है बच्चों अब इसको देदेंगे equation number 2 और समीकर्ण 2 में एक से मान रखने पर चुंकि electric field एक सदिश चेतर है इसलिए इसके पास direction भी होगी और इसको हम इस प्रकार represent करेंगे कि e is equal to e r r cap plus e theta theta cap और यहाँ पे जो e r है उसकी value है e r is equal to 2 kp cos theta upon r square इसको दे देते हैं equation number 3 और इसी परकार आपन क्या करेंगे e theta की value को calculate करेंगे और e theta की value क्या होगी इस वाले का derivative किसके respect में theta की respect में चलो देखते हैं e theta is equal to kp sin theta upon r square अपने को e r की value पता चलगी और e theta की value पता चलगी ठीक है बच्चों तो e r की value equation 3 और e theta की value equation 4 तो अपन e r और e theta की value इस वाली equation में put कर देंगे जो की e vector is equal to e r r square plus e theta ठीक है चीक है बच्चों और put करने पर हमें क्या मिलेगा finally चीक है बच्चों kp upon r q दोनों में common आ रहा था इसलिए इनको बाहर मिकानने पर चीक है बच्चों अब अगर विद्दू और यदी विद्दू छेतर की इतिवरता का जो अगर परिमान calculate करें तो e is equal to under root e r का square plus e theta का square अब देखिए बच्चों ये वाली trend open क्या कर लेते हैं बाहर ले लेते हैं ये वाली कितने बचेगे केपी απोन आर क्यों बचेगे जिर और इसका क्या बचेगा फोर कॉसी स्क्वार ठीटा कर ले घुए जो अब क्या नग कर लेंगे और फ्री कॉछी स्क्वार ठीटा अलग कर लेंगे और जो तो अकेला कोशी स्क्राइड थीटा प्लस सायनीस्क्राइड थीटा है, वो क्या बन जाएगा? वन बन जाएगा, तो अपने को मिलेगा क्या? Kp एपोन आर्क्यू, 3 कोशी स्क्राइड थीटा प्लस, 1 की पावर, 1 बाइटू बचो जो अपने को equation 5 मिली है वो क्या है? electric field की intensity और उसका परिमान है ये